नमस्कार दोस्तों, साप्ताहिक जीके रविवार 30 क्वेश्चनों की श्रृंखला भाग 12 में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। प्राचीन इतिहास पार्ट टू। जी हाँ दोस्तों, ये प्राचीन इतिहास का भाग दूसरा है हमारा, और साप्ताहिक जीके रविवार की अगर हम बात करें तो ये हमारा भाग 12 है। तो आइए शुरू करते हैं इस रविवार की इस श्रृंखला को। इस श्रृंखला का पहला क्वेश्चन है कि भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के प्रथम सर्वेयर जनरल थे, यानी भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के प्रथम सर्वेयर जनरल कौन थे, ये पूछना चाह रहा है। आपके विकल्प हैं sir William Jones, James Prinsep, James Fergusson या फिर अलेक्जेंडर कनिंघम। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों, ये सही हो जाएगा घा वाला, यानी कि अलेक्जेंडर कनिंघम। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। अगला हमारा क्वेश्चन है बत्तीस नंबर, ऐतिहासिक स्थल है जहां आपके विकल्प हैं इतिहास प्रिय लोग जुटते हैं उसे कहते हैं, या फिर इतिहासकार इतिहास लिखते हैं उसे कहते हैं, या फिर अतीत के स्मृति शेष या फिर अवशेष जहां मिलते हैं उन्हें कहते हैं, या फिर उत्खनन की क्रियाकलाप होते हैं उन्हें कहते हैं। तो ऐतिहासिक स्थल है जहां आपके जो विकल्प सही होगा गा वाला, यानी अतीत के स्मृति शेष या फिर अवशेष जहां मिलते हैं। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे हमारा दोस्तों तैंतीस नंबर, ये तीस क्वेश्चनों की श्रृंखला है दोस्तों, आप भी हमसे जुड़ सकते हैं सिर्फ और सिर्फ स्टडी विद गुरुजी में। बस आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को दबाना है ताकि यहाँ से जो भी वीडियो अपलोड हो वो आप तक पहुँचता रहे। और ये श्रृंखला हम प्रत्येक रविवार को लेकर के आते हैं। ये क्वेश्चन है कि विनय पिटक एक ग्रंथ है जो अभिलेखित करता है, यानी जो ये विनय पिटक है ये ग्रंथ है जो अभिलेखित करता है, तो किसे अभिलेखित करता है? आपके विकल्प हैं बौद्धों के नियम, जैन धर्म की शिक्षाएं, वैदिक कर्मकांड या फिर शिक्षकों का बातचीत। तो जो ये विनय पिटक है दोस्तों, ये है आपके बौद्धों के नियम, यानी बौद्ध के नियम से ये जुड़ा हुआ है और ये पाली भाषा में लिखित है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे।
आगे है दोस्तों, कह रहा है कि हैंगियोग्राफी संबंधित है। दोस्तों, ये जो भी हम प्रश्न आप लोगों को बता रहे हैं, ये कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं दोस्तों। तो इस प्रश्न को ध्यान से आप लोग देखिएगा, इसे मात्र जीके ना समझ करके इसे अध्ययन यानी स्टडी में आप लोग इसे शामिल करिएगा। आपके विकल्प हैं संत के जीवन लेखन से, खा है शासक के आत्मकथा लेखन से, शासक के जीवनी लेखन से या फिर संत के आत्मकथा लेखन से। तो हैंगियोग्राफी जो संबंधित है दोस्तों, ये आपका का वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा, यानी संत के जीवनी लेखन से संबंधित है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों, कह रहा है पैंतीस नंबर, डॉट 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 में प्राचीन चित्रकला शैली मिली है। तो किसमें प्राचीन चित्रकला शैली मिली हुई है? आपके विकल्प हैं कर्नाटक, तमिलनाडु, तमिलनाडु आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश उड़ीसा या फिर मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों, ये घा वाला विकल्प सही हो जाएगा, यानी मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में प्राचीन चित्रकला शैली मिली है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे, छत्तीस नंबर को देखेंगे। छत्तीस नंबर है हमारा कॉमन एरा क्या है? जी हाँ दोस्तों, कॉमन एरा ये पूछना चाह रहा है। आपके विकल्प हैं आदेश जारी करने के लिए सरकार द्वारा स्वीकृति भारतीय एरा, या फिर ये है खा है कह रहा है कि हिंदू एरा और इस्लामिक एरा के सम्मिश्रण से विकसित एक नया एरा, या फिर ऐतिहासिक घटनाओं का अध्ययन करने का एक नया एरा, या फिर क्रिश्चियन एरा जो दुनिया के अधिकांश हिस्सों में स्वीकृत है। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका घा वाला, यानी क्रिश्चियन एरा जो अब दुनिया के अधिकांश हिस्सों में स्वीकृत है। तो कॉमन एरा क्या है? तो कॉमन एरा जो है वो क्रिश्चियन एरा जो अब दुनिया के अधिकांश हिस्सों में स्वीकृत है, इसी को कहते हैं। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे हमारा कह रहा है कि भारतीय इतिहास में बीसवीं शताब्दी का तीसरा दशक महत्वपूर्ण रहा, क्योंकि, तो क्यों महत्वपूर्ण रहा? आपके विकल्प हैं कर्नल टॉड की एनल्स का प्रकाशन हुआ इसलिए, या फिर सिंधु सभ्यता की खोज हुई इसलिए, या फिर अशोक के शिलालेखों को पढ़ा गया इसलिए, या फिर कौटिल्य लिखित अर्थशास्त्र की प्रति लिपि मिली है इसलिए। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों, ये हो जाएगा खा वाला विकल्प, यानी सिंधु सभ्यता की खोज हुई थी। यानी आज से जो हमारे भारतीय इतिहास में बीसवीं शताब्दी का तीसरा दशक की बात कर रहा है, तो तीसरे दशक में क्या रहा होगा, यानी सिंधु सभ्यता की खोज हुई होगी। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और अड़तीस नंबर को देखेंगे।
अड़तीस नंबर हमारा कह रहा है कि अजंता की गुफा स्थित है। तो अजंता की गुफा कहाँ पे स्थित है? गुजरात में, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में या फिर कर्नाटक में? तो ये स्थित है दोस्तों अजंता की जो गुफाएँ हैं ये है आपका महाराष्ट्र में, और महाराष्ट्र में ये दोस्तों औरंगाबाद में पड़ता है, औरंगाबाद। तो ये औरंगाबाद में है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कह रहा कि अजंता गुफा चित्र में प्रयुक्त रंग निम्न में से किस सामग्री से प्राप्त हुए? पशु अंगों के अवशेष से, पौधों और खनिजों से, ग्रेफाइट से या फिर स्लेट से। तो यहाँ पे खा वाला विकल्प जो सही हो जाएगा, एकदम राइट है कि पौधों और खनिजों से ही अजंता गुफा चित्र में प्रयुक्त रंग का जो सामग्री है वो प्राप्त हुए हैं। इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और 40 नंबर को देखेंगे। 40 नंबर हमारा चंद्रगुप्त मौर्य डॉट डॉट के प्रबल अनुयायी थे। तो चंद्रगुप्त मौर्य किसके अनुयायी थे? बौद्ध धर्म के, जैन धर्म के, सिख धर्म या फिर वैष्णव धर्म। तो चंद्रगुप्त जहाँ तक की बात है ये जैन धर्म के अनुयायी थे और ये जो है श्रवण बेलगोला चले गए गए थे, ये कर्नाटक में स्थित है दोस्तों। और वहाँ पे इन्होंने संलेखना विधि से अपने प्राण त्याग दिए थे, यानी बिना अन्न जल ग्रहण किए हुए, उसे कहते हैं संलेखना विधि। क्योंकि ये पूछा जाता है दोस्तों संलेखना विधि, और इनके जो गुरु थे उनका नाम था भद्रबाहु। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों इकतालीस नंबर कहता है चोल शिलालेखों के अनुसार दी गई भूमि इस प्रकार से है। दोस्तों इसमें हमने सारे उत्तर को ही इसमें बताने की कोशिश की है, क्योंकि यहाँ से अक्सर जो है प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चोल शिलालेखों के अनुसार, यानी चोल शिलालेखों लेखों के अनुसार जो भूमि दान में दी गई उसको आप देखिएगा। जैसे है बेल नगाई। बेल नगाई जो होता था उस समय ये गैर ब्राह्मणों के लिए भूमि होती थी। अगला है ब्रह्मदेव। तो ब्रह्मदेव जो होता था ये या ब्राह्मणों के लिए ही भूमि होती थी, यानी जो दान में दिया जाता था ब्रह्मदेव नामक भूमि ये ब्राह्मणों के लिए होती थी। अगला है सलभोग। सलभोग जो है यह स्कूल के लिए भूमि हो, होती थी, यानी स्कूल के लिए जो है दान में दिया जाता था चोल के समय में। अगला है तिरुन्मटुकानी या फिर इसी को कहते हैं देवदाना। ये जो होता था ये मंदिर के लिए दी गई भूमि होती थी।
अगला है पल्ली चंदम, ये जो है जैन संस्थाओं में दी गई भूमि होती थी। तो दोस्तों यहाँ से प्रश्न कैसे बनते हैं, आइए इसको जान लेते हैं। कभी-कभी ये होता है कि पूछ लेता है कि चोल शिलालेखों के अनुसार दी गई भूमि में कौन सा इसमें नहीं है। तो इसमें मान लीजिए कुछ दे देगा और इसमें से एक विकल्प ऐसा देगा जो इसमें का नहीं होगा। तो ये याद रखना बहुत ही अति आवश्यक है दोस्तों, क्योंकि यहाँ से प्रश्न जो है फैक्ट की तरह पूछ लिए जाते हैं, तो ये याद रखना ज़रूरी है। और बाकी ये जो चीज़ें हैं इधर की भाग, तो कभी-कभी इसमें ये प्रश्न बना करके पूछ ले, लेता है कि जो है कौन किससे जुड़ा हुआ है। तो इन फैक्ट को, को आप लोग ध्यान में रखिएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। बयालीस नंबर, बयालीस नंबर हमारा है कि भारत आने वाला पहला ईसाई संत किसे माना जाता है। आपके विकल्प हैं सेंट थॉमस को, सेंट विलियम्स को, सेंट जेवियर को या फिर सेंट जॉन को। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों, ये का वाला विकल्प सही हो जाएगा, यानी सेंट थॉमस को माना जाता है। भारत आने वाला पहला ईसाई संत जो था वो था सेंट थॉमस। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और तिरालीस नंबर को देखेंगे। तिरालीस नंबर है, कह रहा है कि सिलीपंदिकारम डॉट डॉट है, तो ये क्या है ये पूछना चाह रहा है दोस्तों। तो तिरालीस नंबर में आपके विकल्प जो आप देख रहे हैं, देखिएगा इसमें कि सबसे छोटा तमिल महाकाव्य, क्या ये जो शिल्पदिकारम जो है ये सबसे छोटा तमिल महाकाव्य है ये है, या फिर सबसे बड़ा तमिल महाकाव्य है, या फिर सबसे पहला तमिल महाकाव्य है, या फिर सबसे बाद का तमिल महाकाव्य है। तो जो आपका सिलिपदिकारम जो है ये आपका खा वाला विकल्प सही हो जाएगा, यानी ये सबसे बड़ा तमिल महाकाव्य है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे दोस्तों इसी से संबंधित प्रश्न है कि सिलिपंदिकारम तमिल महाकाव्य की रचना किसने की? इंग्लो आदिगल ने किया था, या फिर इंग्लो वीरगल ने, या फिर इंग्लो नाथ ने, या फिर इंग्लो द इंडियन ने किया था। तो यहाँ पे जो विकल्प आपका सही हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा का वाला विकल्प, यानी इंग्लो आदिगल ने किया था। किसकी रचना? सिलप्पदिकारम तमिल महाकाव्य, जो ये महाकाव्य है इसकी रचना इंग्लो आदिगल ने किया था। दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो अधिक से अधिक लाइक करें और अपने मित्रों को भी शेयर करते रहें।
पैंतालीस नंबर को हम लोग देखेंगे। पैंतालीस नंबर है कि फिर इसी से जुड़ा हुआ एक प्रश्न है। दोस्तों, यहाँ से क्योंकि भर भर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो हमने यहाँ से कई क्वेश्चन को लिया हुआ है। शिलप्पदिकारम तमिल महाकाव्य में किसकी कहानी को दर्शाया गया? जी हाँ दोस्तों, कहानी को कभी-कभी पूछ लिया जाता है। आपके विकल्प हैं कन्नकी और उसके पति कोवलन की कहानी है, या फिर कन्नकी और उसके पति की कहानी है, या फिर कन्नकी और उसके पति कोवलन की दुखद प्रेम कहानी है, या फिर कन्नकी और उसके पति कोवलन की सुखद प्रेम कहानी है। तो दोस्तों यहाँ पे जो विकल्प सही हो जाएगा ये हो जाएगा आपका गा वाला विकल्प, यानी कन्नकी और उसके पति कोवलन की दुखद प्रेम कहानी है, यानी गा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों हमारा कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता का नाम हड़प्पा के नाम पर क्यों रखा गया? आपके विकल्प हैं क्योंकि हड़प्पा इस तरह के स्थलों में सबसे बड़ा था इसलिए रखा गया, क्योंकि हड़प्पा इन स्थलों में सबसे पहले खोजा गया था इसलिए रखा गया, क्योंकि हड़प्पा इन स्थलों में सबसे छोटा था इसलिए रखा गया, या फिर क्योंकि हड़प्पा इन स्थलों में बहुत खास था इसलिए रखा गया। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा आपका खा वाला विकल्प, यानी क्योंकि हड़प्पा इन स्थलों में सबसे पहले खोजा गया था इसीलिए हड़प्पा सभ्यता का नाम हड़प्पा के नाम पर रखा गया था। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों हमारा सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन, कह रहा है कि यज्ञ वेदी कहाँ पाई गई थी? तो यज्ञ वेदी कहाँ पाई गई थी? लोथल और धौलावीरा में, या फिर धौलावीरा और मोहनजोदड़ो में, या फिर मोहनजोदड़ो और कालीबंगा में, या फिर कालीबंगा और लोथल में। तो ये पाया गया था दोस्तों, घा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा, कालीबंगा और लोथल में। यानी यज्ञ की जो वेदी पाई गई थी दोस्तों ये कालीबंगा में भी पाई गई थी और लोथल में भी पाया गया था। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। कालीबंगा जो होता है दोस्तों ये काले रंग की चूड़ियां भी इसको कहते हैं, कालीबंगा को। आगे है दोस्तों 48 नंबर का क्वेश्चन, कह रहा है कि सर जॉन मार्शल द्वारा किस हड़प्पा बिल्डिंग को विश्व निर्मित आदित्य बिल्डिंग माना जाता था? आपके विकल्प हैं द ग्रेट बाथ यानी विशाल स्नानागार को, खा है ग्रानारी को, फिर है असेंबली हॉल को, या फिर फोर्ट पैलेस को। तो किसे माना जाता है ये पूछना चाह रहा है दोस्तों। तो सर जॉन मार्शल द्वारा जो हड़प्पा बिल्डिंग को विश्व निर्मित का दर्जा दिया गया था वो था द ग्रेट बाथ यानी विशाल स्नानागार। यहाँ पे का वाला विकल्प सही हो जाएगा।
आइए इसी क्रम में उनचास नंबर को देखेंगे। उनचास नंबर है कि प्राचीन भारत में हमें श्रेणी के बारे में पढ़ने को मिलता है, ये श्रेणी क्या है? आपके विकल्प हैं ऋणदाताओं के संघ को कहा जाता है, वैश्यों के संघ को कहा जाता है, धार्मिक संस्थाओं के संघ को कहा जाता है, या फिर व्यापारियों एवं शिल्पकारों के संघ को कहा जाता है। तो यहाँ पे हमारा जो घा वाला विकल्प है एकदम राइट आंसर जाएगा कि व्यापारियों एवं शिल्पकारों के संघ को ही श्रेणी कहा जाता था। दोस्तों इसमें दो भागों में ये श्रेणी बटा हुआ था। दक्षिण भारत के लोग इसी श्रेणी को यानी इसी व्यापारियों को जो है नगरम के नाम से जानते थे और उत्तर भारत के जो व्यापारी होते थे उन्हें श्रेणी नाम का दर्जा दिया जाता था। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और पचास नंबर को देखेंगे। पचास नंबर हमारा कह रहा है कि संस्कृत के कवि एवं इतिहासकार हरिसेन किसके दरबार में रहते थे? आपके विकल्प हैं समुद्रगुप्त, रामगुप्त, चंद्रगुप्त या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा समुद्रगुप्त। संस्कृत के कवि एवं इतिहासकार जो हरिसेन थे दोस्तों, ये हरिसेन समुद्रगुप्त के दरबार में रहा करते थे और यहाँ पे ये संस्कृत के महाकवि माने जाते हैं। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और इक्यावन नंबर हमारा क्वेश्चन बनेगा। इक्यावन नंबर है, कह रहा कि समुद्रगुप्त को किसने भारत का नेपोलियन कहा था? तो समुद्रगुप्त को किसने भारत का नेपोलियन कहा था ये पूछना चाह रहा है। आपके विकल्प हैं बी स्मिथ, डॉक्टर आशीर्वाद, कनिंघम या फिर ए जलोटा। तो यहाँ पे का वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा, यानी बी स्मिथ को माना जाता है। बी स्मिथ ने ही समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आप लोग कर लीजिएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों बावन नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से कौन सा बर्मन वंशीय राजा अश्वमेघ यज्ञ के संबंध में समुद्रगुप्त द्वारा पराजित किया गया था? तो ये क्वेश्चन है दोस्तों और आपके विकल्प हैं पुष्य बर्मन, बाला बर्मन, महेंद्र बर्मन, पुष्य बर्मन, वाला बर्मन, महेंद्र बर्मन या फिर समुद्र बर्मन। तो जो बर्मन वंशीय राजा अश्वमेघ यज्ञ के संबंध में यानी समुद्रगुप्त द्वारा जो पराजित किया गया था ये था महेंद्र बर्मन, यानी गा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और तिरपन नंबर को देखेंगे। किस वंश ने खजुराहो मंदिर का निर्माण कराया था? आपके विकल्प हैं होलकर, पल्लव, बुंदेला या फिर चंदेल। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा घा वाला विकल्प यानी चंदेल। तो चंदेल ने ही खजुराहो मंदिर का निर्माण कराया था। तो चंदेल वंश के जो है राजा थे इन्होंने ही जो है खजुराहो मंदिर का निर्माण कराया था। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कि खजुराहो के मंदिर किस शैली की वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध हैं? आपके विकल्प हैं द्रविड़, नागर, बेसर या फिर मथुरा। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा खा वाला विकल्प, यानी नागर शैली। खजुराहो के जो मंदिर हैं दोस्तों ये जो है नागर शैली में निर्मित हैं। दोस्तों इसमें हम आपको बताते चलें कि जो उत्तर भारत के जितने मंदिर हैं ये आपके जो है नागर शैली के अंतर्गत आते हैं। नागर शैली। मध्य भारत के जो हैं दोस्तों ये जो है आपका आता है बेसर शैली, यानी बेसर शैली उसको कह, कहते हैं। और जो आपका दक्षिण भारत के हैं उन्हें द्रविड़ शैली के अंतर्गत रखा गया है, यानी वो द्रविड़ शैली के अंतर्गत आते हैं। तो तीन भागों में इन शैलियों को बांटा गया। उत्तर भारत के जो है मंदिरों को कहा जाता है नागर शैली, और मध्य भारत में बेसर शैली, और दक्षिण भारत में जो है द्रविड़ शैली के अंतर्गत ये मंदिर आते हैं। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और पचपन नंबर देखेंगे। पचपन नंबर हमारा है कि चोल वंश का संस्थापक कौन था, यानी चोल वंश का संस्थापक कौन था ये पूछना चाह रहा है। विजयालय, परांतक, आदित्य या फिर उत्तम चोल। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा आपका का वाला विकल्प, यानी विजयालय को माना जाता है। आइए इसी विजेता कहा जाता है, यानी किस चोल शासक को लोकप्रिय रूप से गंगा का विजेता कहा जाता है? आपके विकल्प हैं गंगाधर द्वितीय चोल, राजेंद्र चोल प्रथम, परांतक चोल प्रथम या फिर विजयालय चोल। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा राजेंद्र चोल प्रथम, यानी राजेंद्र चोल प्रथम को ही जो है लोकप्रिय रूप से गंगा का विजेता कहा जाता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। सत्तावन नंबर हमारा है कि विश्व का पहला ग्रेनाइट मंदिर राजा राज चोल द्वारा बनवाया गया था, यह मंदिर था। आपके विकल्प हैं गंगई कोंड चोलपुरम मंदिर या फिर प्रागद्वीश्वरा मंदिर या फिर तंजौर में स्थित बृहदेश्वर मंदिर या फिर मल्लापुरम में सूर्य मंदिर। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों ये हो जाएगा गा वाला विकल्प, यानी तंजौर में स्थित बृहदेश्वर मंदिर, और ये ग्रेनाइट से, ग्रेनाइट के एक ही शिलाखंड से ये मंदिर निर्मित है। पूरे विश्व में ये विख्यात है दोस्तों, इसे याद रखिएगा। और ये बनाए थे राजा राज चोल ने, राजा राज प्रथम ने ही इसका निर्माण किया था, जो कि विश्व का पहला ग्रेनाइट मंदिर माना जाता है। आइए इसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। आगे है दोस्तों कि ऋग्वेद में किस नदी को अम्बीतमे, नदीतमे और देवीतमे कहा गया है? आपके विकल्प हैं सिंधु, फिर है गंगा, फिर है गोमती, फिर है सरस्वती। तो ऋग्वेद में जो अम्बी तमे, नदी तमे और देवी तमे जो कहा गया वो है आपका घा वाला विकल्प, यानी सरस्वती नदी को कहा गया है। आइए आगे बढ़ते हैं और उनसठ नंबर को देखेंगे। उनसठ नंबर है दोस्तों, कह रहा कि सरस्वती नदी का प्राचीन नाम क्या है? तो प्राचीन नाम इसकी पूछना चाह रहा है दोस्तों। आपके विकल्प हैं द्विस्वती, पिपासा, सिंधु या फिर गंगा। तो यहाँ पे जो विकल्प सही होगा दोस्तों का वाला विकल्प, यानी सरस्वती नदी का जो प्राचीन नाम है दोस्तों उसे द्विस्वती के नाम से जानते हैं। आइए इसी क्रम में आखिरी और अंतिम इस श्रृंखला को देखेंगे, जो हमारा साठवां हमारा क्वेश्चन बनेगा और इस श्रृंखला का ये तीस क्वेश्चन होगा दोस्तों इस रविवार का। सूरसेन नामक राजवंश का उल्लेख कहाँ मिलता है? आपके विकल्प हैं ऋग्वेद, महाभारत, बयाना प्रस्तुति या फिर यूप अभिलेख में। तो यहाँ पे गा वाला विकल्प एकदम सही हो जाएगा कि बयाना प्रस्तुति में सूरसेन नामक राजवंश का उल्लेख मिलता है। तो इस तरह से दोस्तों तीस क्वेश्चनों की श्रृंखला इस रविवार को हुआ समाप्त। अगले रविवार को ऐसे ही हम तीस क्वेश्चनों की श्रृंखला को लेकर के पुनः उपस्थित होंगे। तब तक के लिए हमें अनुमति दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।